हेलो एवरीवन, मैं रानी लता आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने recipe channel में। और आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। गर्मियाँ चल रही हैं और बहुत तेज़ी से गर्मियाँ बढ़ रही है। तो जैसे ही हम चिलचिलाती धूप में बाहर से घर आते हैं तो हमारा मन करता है कुछ ठंडा हो जाए, ठंडा पीने को मन करता है जिससे कि हमारी बॉडी पेट ठंडा रहे। तो उसी को ध्यान में रखते हुए मैं लेकर आई हूँ एक बहुत ही ठंडा शरबत की recipe, जो कि हम अपने रसोई में से कुछ मसालों को लेकर के इस शरबत को तैयार कर सकते हैं। तो चलते हैं किचन की तरफ। तो मैंने क्या लिया है, एक प्लेट में दो बड़े चम्मच सौंफ ली है बारीक वाली और उसमें मैं मिक्स कर रही हूँ दो छोटी इलायची, एक टुकड़ा दालचीनी का, पाँच काली मिर्च और इस छोटी चम्मच से मैं ले रही हूँ एक चम्मच जीरा। तो ये जो पांचों मसाले हैं, ये पांचों मसाले जो होते हैं वो पाचन को बेहतर बनाते हैं, हमारे खाने को अच्छे से डाइजेस्ट करते हैं, पाचन तंत्र को भी मजबूत बनाते हैं और ये बहुत ही बेहतर मसाले हैं जिनको मैंने चुना है इस शरबत के लिए। तो इन पांचों मसालों के साथ मैं ले रही हूँ मिश्री। मिश्री क्या है, चीनी के अनरिफाइंड रूप को ही हम मिश्री कहते हैं। तो अगर आप शरबत बना रहे हैं तो ज़्यादातर आप मिश्री का ही यूज़ कीजिए, चाहे तो आप ये मिश्री ले सकते हैं या धागे वाली। तो इस तरह से ये पांचों मसाले मैंने ध्यान में रखते हुए लिए हैं, क्योंकि पांचों मसाले जो होते हैं, ये पांचों मसाले बहुत बेहतर हैं। क्योंकि सौंफ जो है, सौंफ में फाइबर, मैग्नीशियम, पोटेशियम पाया जाता है और एंटी ऑक्सीडेंट है, इसमें पाचन को बेहतर बनाता है, मधुमेह, कैंसर, हृदय रोग को वो करता है। हरी इलायची क्या होती है कि हरी इलायची पाचन गुणों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है और ठंडी तासीर होती है इसकी, लीवर, फैटी लीवर को कम करती है। जीरा जिंक, आयरन, कैल्शियम, पाचन में सुधार, कम कैलोरी का होता है और विटामिन ए, सी, ई भी पाया जाता है। और दालचीनी भी एंटी बैक्टीरियल, एंटीवायरल होती है और ये बदहजमी को दूर करती है। काली मिर्च हमारे दिमाग के लिए बेहतर है, तो इसलिए मैंने सभी मसालों को ध्यान में रखते हुए ये शरबत तैयार किया है। तो आप इस तरह से इन सभी मसालों का इस तरह से मेजरमेंट लीजिएगा और इस तरह से ये शरबत तैयार कीजिएगा, तो आप ज़रूर गर्मी के टाइम में इस शरबत का लाभ भी लेंगे और आपके शरीर को ये ठंडा भी रखेगा। तो इस तरह से सभी चीज़ों को मिक्सी के जार में डाल के बारीक करके पीस लिया, फिर छान लिया और जो चलनी में मोटा इसका छानस निकला उसको एक साइड कर दिया और फिर हमें एक बोतल में भर लेना है। ऐसा भरना है जिससे कि ये सील, मतलब इस पाउडर में सीलन ना आए और हमें पूरी गर्मियों के लिए इस तरह से शरबत पाउडर बनाकर तैयार कर लेना है। और ये बहुत ही आसानी से बन जाता है और जब आप इसको पियोगे तब आपको इसका फ़ायदा महसूस होगा कि ये कितना गुणकारी है। तो इस तरह से मैं इसका यूज़ करती हूँ कि बोतल में से ओनली एक ही चम्मच हमें पाउडर लेना है, एक गिलास में डालना है और इसमें हमें मिक्स करना है घड़े का पानी। ज़्यादा अगर आप को घड़े का पानी नहीं है पसंद, ज़्यादा ठंडा चिल्ड लेना चाहते हैं तो घड़े के पानी में आप दो तीन जो आइस क्यूब होती हैं वो डाल सकते हैं। तो इस तरह से मैंने ये घड़े का पानी इसमें मिक्स किया है, हल्का सा चम्मच से चला दिया है और फिर मैंने क्या किया है कि मैंने इसमें डाल दिए हैं धनिए की बारीक सी एक दो पत्तियाँ। और अगर आप अपने अकॉर्डिंग इसको पीना चाहते हैं तो आप इसमें अपने तरह से पुदीने के लीव्स और हल्का सा नमक भी डाल सकते हैं। वैसे तो इस शरबत में अगर आप नमक ना डालें तो ज़्यादा बेहतर ये शरबत बनेगा। तो मैंने इसमें कुछ हरे धनिए की पत्ती और कुछ नींबू के स्लाइस डाल दिए हैं। इससे क्या होगा कि शरबत का जो है टेस्ट बढ़ जाएगा। गर्मियों के लिए बहुत ही गुणकारी और बहुत ही इम्यूनिटी बूस्ट आपके पूरी बॉडी को ठंडा रखेगा और आपको बहुत ही रिलैक्स फील भी कराएगा ये शरबत। आप एक बार इसको बना के पीजिएगा, तब आप बोलोगे कि सच में ये शरबत बहुत ही फ़ायदेमंद, बहुत ही गर्मियों के लिए गुणकारी है। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट करना ना भूलें। एक बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा सब्सक्राइब के लिए और ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को पसंद कीजिएगा। मिलती हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ। रखिए अपना ढेर सारा ख्याल। तब तक के लिए take care and bye bye everyone.